हेलो बच्चों, तो आज हम बात करते हैं <clears throat> multiplication of a vector by a real number, यानी किसी vector को real नंबर से मल्टीप्लाई करना है। आप real नंबर से समझ लीजिए पहले क्या होता है। real नंबर में पॉजिटिव नंबर भी आएँगे, जीरो भी आएगी, नेगेटिव नंबर भी आएँगे और फ्रैक्शनल नंबर भी आएँगे। real नंबर में ये सभी नंबर आएँगे और इन नंबर के साथ हमने किसी vector को मल्टीप्लाई करनी है, ये बातें आप ध्यान रखें। और जब हम अगर पॉजिटिव नंबर से किसी vector को मल्टीप्लाई करते हैं पॉजिटिव नंबर के साथ, एक बात ध्यान रखें आप, अगर मान लिया कोई vector है, मान लिया a vector है ए कैप, आपने इसको पॉजिटिव नंबर के साथ मल्टीप्लाई की a vector को, तो अब ये जो न्यू vector आया है टू ए कैप, इसका मतलब क्या है कि अब इसका जो मैग्नीट्यूड है वो टू टाइम्स हो गया, टू से मल्टीप्लाई हो गया, लेकिन डायरेक्शन सेम रही। लेकिन अगर हम इस टू vector को, सॉरी a vector को, a vector को मल्टीप्लाई करें माइनस टू के साथ, तो इस केस में भी इसका जो मैग्नीट्यूड है वो टू टाइम्स हो गया, दो से मल्टीप्लाई हो गया, लेकिन साथ में ये आ गया नेगेटिव साइन जो इसकी डायरेक्शन को शो करता है। यानी कहने का मतलब क्या है कि डायरेक्शन अपोजिट होगी। इसको एक बार और अच्छे तरीके से हम, अ, एक्सप्लेन कर लेते हैं। देखिए, मान लिया आपके पास ये vector है, ये vector है ए, ठीक है, ये vector जो है आपका ए, मान लिया इसकी, अ, इसकी कुछ ना कुछ वैल्यू है, मान लिया टू मीटर है ये, मान लिया मीटर में है, तो टू मीटर हमारी, हमारे पास ए की वैल्यू है। अब हमने क्या किया, मैंने ए को टू के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस टू के साथ। तो जैसे ही मैं ए को प्लस टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, हम इसको नीचे ड्रॉ कर लेते हैं, यहां नहीं करते तो इधर देखें, अब मैंने ए को टू के साथ मल्टीप्लाई कर दिया तो इसका जो मैग्नीट्यूड है वो डबल हो जाएगा, यानी पहले डिस्टेंस टू मीटर थी तो फोर मीटर हो जाएगी, इससे दो गुनी हो जाएगी, इससे दो गुनी डिस्टेंस हो जाएगी, तो डिस्टेंस हो गई फोर मीटर, डिस्टेंस हो गई दो गुनी। लेकिन हमने मल्टीप्लाई किसको किया है, प्लस टू के साथ मल्टीप्लाई किया है किसको, ए कैप को, तो डायरेक्शन भी इसी डायरेक्शन में आएगी, सेम डायरेक्शन में ही, इसकी डायरेक्शन भी टुवर्ड्स राइट हैंड साइड है, इसकी डायरेक्शन भी राइट हैंड साइड है, इतना बात ध्यान रखिए। लेकिन, लेकिन अगर इस ये जो वेक्टर था, मान लिया a vector हमारा इस डायरेक्शन में है, टू मीटर है a vector, अब हम इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं माइनस टू के साथ, तो जब माइनस टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू के साथ हमने मल्टीप्लाई किया तो इसका मैग्नीट्यूड है वो टू टाइम्स हो जाएगा, दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो टू है तो फोर हो जाएगा, तो डिस्टेंस हो जाएगी फोर, यानी लेंथ हो जाएगी फोर। लेकिन डायरेक्शन देखनी है, नेगेटिव साइन है तो डायरेक्शन अपोजिट, इसका एरो राइट साइड है तो इसका एरो हो जाएगा लेफ्ट साइड। ओके बेटा, कहने का मतलब ये था कि जब आप प्लस वाली क्वांटिटी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो मैग्नीट्यूड उतना टाइम ज्यादा हो जाएगा, डायरेक्शन सेम रहेगी, लेकिन नेगेटिव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो मैग्नीट्यूड ज्यादा हो जाएगा, लेकिन डायरेक्शन इनवर्स हो जाएगी, अपोजिट हो जाएगी। तो देखिए दा, दा, द मल्टीप्ली, इसमें multiplication vector by real number में देखिए, the multi, the multiplication of a vector A by a real number n becomes N A, its magnitude become n times. देखो वही बात आ गई, जो मैग्नीट्यूड है वो एन टाइम्स हो जाएगा, जिसके साथ भी आप मल्टीप्लाई करेंगे, टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू टाइम हो जाएगा, फोर से मल्टीप्लाई करेंगे फोर टाइम हो जाएगा, टेन से मल्टीप्लाई करेंगे टेन टाइम हो जाएगा। Of the magnitude of the given vector, this direction, इसकी जो डायरेक्शन है सेम, वो सेम भी होगी और अपोजिट भी होगी, एज that of ए, कि जो ए है is positive और नेगेटिव, वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है, पॉजिटिव है तो सेम डायरेक्शन, नेगेटिव है तो अपोजिट डायरेक्शन।
उसके बाद देखिए बेटा हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक है multiplication of a vector by scalar. Scalar का मतलब क्या है? स्केलर का मतलब है कि हमने जिस नंबर के साथ मल्टीप्लाई करना है उसके आगे साइन नहीं लेने, यानी साइन कहने का मतलब है कि पॉजिटिव साइन ही होगा, नेगेटिव साइन हम नहीं ले सकते, क्योंकि स्केलर का मतलब है कि मैग्नीट्यूड लेना है। मैग्नीट्यूड देख ले एक बार क्या होता है, अगर हम माइनस टू का मैग्नीट्यूड देखें तो वो भी प्लस टू होगा, और अगर प्लस टू का मैग्नीट्यूड देखें तो वो भी प्लस टू होगा। यानी हमने ओनली प्लस वाली क्वांटिटी के साथ मल्टीप्लाई करना है, तो तब आपको पता है कि मैग्नीट्यूड उतने टाइम ज्यादा हो जाएगा, लेकिन डायरेक्शन में कुछ फर्क नहीं होगा। तो देखो when a vector, when a vector is multiply by scalar, जब किसी vector को स्केलर के साथ मल्टीप्लाई किया जाता है, it become vector S A, यानी उस उतने टाइम ज्यादा हो जाएगा वो। टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू टाइम, टेन से मल्टीप्लाई करेंगे टेन टाइम, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे hundred time, whose magnitude is S time, यानी ये एन को एस ले रहा है तो S time. The magnitude of A and it act along the direction of A, और इसकी डायरेक्शन a vector के सेम होगी। उसके बाद बेटा एक न्यूमेरिकल दिया हुआ है, इस न्यूमेरिकल के बेस पर हमने यूनिट, अ, vector निकालना है। आप ध्यान रखें कि जो कोई भी अगर हमने यूनिट vector निकालना है, यूनिट vector ए कैप जिसको बोलते हैं, वो होता है vector upon magnitude of that vector, यानी आप vector लें और उस vector का मैग्नीट्यूड कर दें, वो उसके इक्वल होता है। तो आपको vector की वैल्यू ये दे रखी है, ये देखिए बेटा, इसका हमने अब मैग्नीट्यूड निकालना है। तो मैग्नीट्यूड का मतलब क्या हुआ, आप ऐसे निकालते हैं, रूट लें, आई के साथ वाला, अ, जो मल्टीप्लाई है कोफिशिएंट आई का, आई कैप का, वो फोर है तो फोर का स्क्वायर करें, जे का कोफिशिएंट माइनस थ्री है, माइनस थ्री का स्क्वायर करें, के का कोफिशिएंट वन है तो वन का स्क्वायर करें, तो हो जाएगा sixteen plus nine plus one. तो सिक्सटीन और नाइन कितना होता है, ट्वेंटी फाइव और वन ट्वेंटी सिक्स। तो आप ये जो vector है, ये vector हमने लिख लिया कुछ यहाँ पे, vector लिख लिया यहाँ पर, और इसका मैग्नीट्यूड लिख लिया रूट ट्वेंटी सिक्स।